Welcome to new nursery. किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे दुनिया की सबसे खूबसूरत बेर, जिसका नाम है miss India apple ber. जी हाँ दोस्तों, आज के टाइम पे सबसे खूबसूरत ब्यूटीफुल वैरायटी का नाम है मिस इंडिया। बहुत सारे लोग इसको भारत सुंदरी के नाम से भी जानते हैं और आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा चर्चे करने वाला वैरायटी है miss India apple ber. और इस वैरायटी का जो सबसे बड़ा खासियत है वो ये है कि ये नया वैरायटी है, 2022 में नया करके लॉन्च हुआ है। और इसका शाइनिंग आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर एक किलोमीटर दूर से भी आप इसका बाग आ, आप देखते हो और, और अगर उसके ऊपर सूरज की किरणें उसके ऊपर पड़ता है तो आप एक किलोमीटर दूर से ही समझ जाओगे कि एक किलोमीटर दूर में मिस इंडिया की बाग है। ठीक है, इसका खूबसूरती इतना ज़्यादा है और मुझे बोलने की भी ज़रूरत नहीं है, वो आप खुद ही देख सकते हैं। और ये जो वैरायटी है प्रोडक्शन के मामले में भी बहुत एडवांस लेवल पे है। आज से लगभग 11 महीने पहले हमने इसका प्लांटेशन किया था और सिर्फ 11 महीने काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट करने के बाद हमें पर प्लांट से 35 किलो के आसपास फ्रूटिंग हमें मिला है। सो दोस्तों, आप समझ ही सकते हैं कि प्रोडक्शन भी इसका काफ़ी बढ़िया है। बात कीजिए अगर इसका टेस्ट की, टेस्ट भी बहुत अच्छा है। हाँ, लेकिन मीठा उतना नहीं है जितना ball sinduri में है। ball sinduri का मीठा सब गुड़ से कंपेयर कर सकते हो, लेकिन मिस इंडिया में इतना मीठा ज़रूर है कि हर हर एक एज ग्रुप का बंदा इसको बहुत आसानी से खा पाए। मैं यही समझाना की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि ऑलमोस्ट 60 परसेंट लोगों को तो मीठा पसंद है, लेकिन जो 40 परसेंट लोग डायबिटीज़ के पेशेंट है, शुगर के पेशेंट है, उनके लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त और परफेक्ट वैरायटी है। तो जी हाँ दोस्तों, ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत देखने वाला वैरायटी है और आपको भी पता है कि मार्केट में जो दिखता है वही बिकता है, तो ये मार्केट में चलेगा, इसमें ज़रा भी शक नहीं है। और आप देख सकते हैं बिल्कुल अंगूर की तरह इसका पैदावार है, एक एक ब्रांच बिल्कुल अंगूर की तरह सजा हुआ है और यहाँ पर ऑलमोस्ट पत्ते से ज़्यादा फ्रूटिंग मौजूद है। इसका पत्ता भी गोल गोल है और इसके अंदर की जो कांटा है वो बिल्कुल ना के बराबर होता है। इसके इससे एक फ़ायदा किसान को मिलता है कि जब हार्वेस्टिंग होता है इसका, तब कांटे आपको हाथ में चुभता नहीं है और आप बहुत ही आसानी के साथ इसका हार्वेस्टिंग कर पाते हैं। सो हर एक चीज़ इसमें अच्छा है, ठीक है। लेकिन एक बात है, साइज़ साइज़ इसका उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहुत कम भी नहीं है, 40 से 60 ग्राम। लेकिन इसमें परेशान होने की कोई बात नहीं है क्योंकि प्रोडक्शन ही इसके इतना ज़्यादा है, तो थोड़ा साइज़ छोटे होने से कोई मतलब नहीं है। 20-25 फ्रूट में इसका एक किलो आसानी से बन जाता है और इसका पैदावार भी काफ़ी अच्छा है। एक एक डाली में ही इतना ज़्यादा फ्रूटिंग आया हुआ है कि एक एक ब्रांच से ही आपका, ठीक है, पाँच सौ ग्राम छः सौ ग्राम करके फ्रूट बहुत आसानी से मिल भी जाएगा। इसका जो ग्रोथ है वो भी बाकी वैरायटी से बहुत ही अच्छा है। और फ़िलहाल ये जो वैरायटी है, अगर कोई किसान इसके ऊपर अलग से फ़ार्मिंग करता है तो उसका लॉस कभी नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत ही कम ट्रीटमेंट पे किसी भी वेदर में, किसी भी जलवायु में, किसी भी मिट्टी में ये बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है, ठीक है। लेकिन आपको कोई ऐसा बंदा चाहिए जो इस पर्टिकुलर फील्ड में एक्सपर्ट बंदे हो, क्योंकि अगर आपको सही गाइडलाइन ना मिले और टाइम टू टाइम खाद ना मिले, तब जितना रिजल्ट आपको आना चाहिए था उतना भी शायद नहीं मिलेगा। हमें इसलिए 35 किलो फ्रूटिंग मिला है क्योंकि इसमें बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया गया है। तो आपका भी इतना अच्छा फ्रूटिंग तभी आएगा जब उसको बहुत अच्छी ट्रीटमेंट मिलेगी, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि इसका जो प्लांट है वो होलसेल प्राइस में हमारे पास आपको मिल जाएगा, इसमें कोई चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। और इसको गार्ड करना पड़ेगा ऊपर, जिन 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 जगहों पे पक्षी का बहुत ज़रा हादसा होता है वो वहाँ पर नेट का व्यवस्था करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि पक्षी आके खाना ले। तो कुछ कुछ छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ता है जो बाद में जाके बहुत बड़ा रिजल्ट आपको दिखने को मिलता है। सो दोस्तों, miss India apple ber basically बहुत ही अच्छा वैरायटी है, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। और आ, हर एक चीज़ सिवाय साइज़ का इसमें हर एक चीज़ अच्छा है। और इस वीडियो को बंगाली में देखने के लिए आप आलिया नर्सरी पे भी जा सकते हैं, वहाँ पर भी इसमें डिटेल में बताया गया है इसके बारे में, क्योंकि जो जिनको हिंदी समझ में नहीं आता, बंगाली समझ में आता है, तो उनके लिए अलग से वीडियो बनाया गया है, ठीक है। और इसका अंदर का जो सीड है वो भी बहुत ही छोटा है। अब हम बात करेंगे अगर कोई बंदा एक एकड़ ज़मीन में इसका प्लांटेशन करता है तो उसका खर्चा कितना आता है और उसका अर्निंग कितना होता है। सो दोस्तों, इसमें आप 10 बाई 10 में अगर प्लांटेशन करेंगे तो एक एकड़ ज़मीन में लगभग साढ़े चार सौ के बीच पौधे लग जाएंगे। उसको हम 400 मान के चलते हैं। पहले साल में 35 किलो आप छोड़ ही दो, अगर आपको 30 किलो भी फ्रूटिंग आपको मिले, ठीक है, और अगर सिर्फ तीस रुपये आपको आ, आप तीस रुपये किलो में अगर सेल कर पाए तो एक प्लांट से आपको बनता है छः सौ रुपये। एक एकड़ ज़मीन में आप चार सौ पौधे लगा पाएंगे। तो अगर अगर आपके हाथ में कुछ भी ना आए तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये आपके हाथ में आना ही आना है, इससे ज़्यादा भी आ सकता है। अगर आप ऐसी एक जगह से बिलोंग करते हैं जहां पर दूर दूर तक किसी के पास भी कोई भी किसान इसका फार्मिंग नहीं कर रहा, तब चांसेस है आपको पर किलो साठ सत्तर रुपये भी किलो मिल सकता है। लेकिन आप एक चीज़ समझ ही सकते हैं कि इसी साल सिर्फ ग्यारह महीने में सिर्फ और सिर्फ हमें पर पौधे से पैंतीस किलो के आसपास हमें फ्रूट की प्राप्ति हुई है, जो काफ़ी बड़ी अचीवमेंट है हमारे लिए। लेकिन इसमें मेहनत भी करनी पड़ी बहुत ज़्यादा।
सो हम यहाँ इस साल फोर्टी फाइव रुपये से लेकर के पचास रुपये तक हमने इसको सेंड सेल किया है और हमारे यहाँ पर बहुत सारे किसान के पास इसका बाग भी है। तो फिर भी हमें पैंतालीस पचास रुपये पर किलो मिला है। हम काफ़ी खुश हैं इस फार्मिंग से और मुझे पता है कि आपको भी, आपके लाइफ में भी बहुत बढ़िया रंग लेकर आए गए वैरायटी, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया में बहुत ही कम ऐसे किसान हैं जो आज के टाइम पे मिस इंडिया के ऊपर काम कर रहे हैं और जो लोग ऑलरेडी काम कर चुके हैं उन, उनसे अगर आप पूछोगे, अगर उनका वीडियो देखोगे तो आपको ये बात पता चलेगा कि ये जो मिस इंडिया है हकीकत में आपकी ज़िंदगी को एक बहुत बड़ी मतलब बेटर लाइफ आपको दे सकता है। ठीक है। सो दोस्तों इसका जो प्लांट है वो होलसेल प्राइस में हमारे पास आपको मिल जाएगा। आप भारत की किसी भी कोने से बिलोंग करते हो, फ़र्क नहीं पड़ता, प्लांट आपके नज़दीकी रेलवे स्टेशन पे पहुंच जाएगा। आपको आ, खुद जाके स्टेशन पे लेकर आना पड़ेगा और हाँ, आप आप हमसे फ़ोन भी कर सकते हो। ठीक है। फ़ोन करने का मतलब ये नहीं कि आपको प्लांट लेना ही लेना है, आप जानने के लिए भी फ़ोन कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ और तब तक के लिए।